मुझा संफ ऑव् Jupiter हेया गैस वेलकम ठाक टा माई चानल को आज के वीडियो में मैं आप शेर करने वाली हो कि आप विवीटामिन E कैप्सिल को काईसे यूज्श कर सकती है मैंने इस वीडियो में 6 वेशेर की है जिससे आप अपने विटामिन E Capsules को यूज कर सकेंगे तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम बनाएंगे एक hair massage oil उसे बनाने के लिए हमें 1 टेबल स्पून अफ coconut oil चाहिए और उसके साथ एक विटामिन E Capsule चाहिए इन दोनों चीज़ों को अच्छे से mix कर लीजिए और इस mixture को अपने बालों में अच्छे से apply कर लीजिए एक घंटे के बाद अपने बालों को एक mild shampoo से अच्छे से धोलीजिए coconut oil आपके dry hair को nourish करेगा और उसे के साथ साथ आपके hair loss को prevent करेगा अगर आपको splittance या dandruff की problem है coconut oil उसके साथ भी बहुत अच्छे से fight करेगा विटामिन E Capsule आपके hair growth को stimulate करेगा और आपके hair को बहुत ही जादा moisture provide करेगा करेगग दूके मनेश की बहुत हादा बहुत है तो, मैं नहसे ही जाह से तो, यदिकी जादा मी करेगा झाल नहसे ही जादा आपके यकाल बहुत है अभी हम बनाएंगे एक eyebrow and eyelash growth gel इसे बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए थोड़ा सा castor oil आप 1 tablespoon of castor oil ना यूज़ करें क्योंकि आपको उतना नहीं चाहिए और उसके साथ एक vitamin E capsule भी आपको चाहिए इन दोनों को अच्छे से mix कीजिए और हर रात को सोनी से पहले इस mixture को अपने eyebrows और eyelash में लगाके सो जाएए esteroil और vitamin E capsule दोनों ही आपके eyebrow और eyelashes को grow करने में help करेगी और अगर आपके eyebrows और eyelashes अच्छे से grow नहीं होते हैं तो आपको ये remedies ज़रूर ट्राइ करना चाहिए अभी हम बनाएंगे एक face scrub इस face scrub को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए one tablespoon of rice flour फिर हमें चाहिए one tablespoon of rose water और last में हमें चाहिए एक vitamin E का capsule इन तीनों चीजों को अच्छे से mix कर लीजिए और इस mixture को अपने face पे अच्छे से massage कीजिए आपको massage या scrub 5-10 minutes थक ही करना है और उससे जादा नहीं करना है 5-10 minutes के बाद थंडे पानी से अपने face को अच्छे से धोलीजिए rice flour एक बहुत ही अच्छा exfoliator होता है और वो आपके dead skin को अच्छे से remove करता है उसलिके साथ-साथ अगर आपका skin oily है तो वो आपके oil को भी बहुत अच्छे से absorbed कर लेता है अगर आपका skin acne prone है तो आपके acne को भी वो अच्छे से reduce करता है और आपके skin को tighten भी करता है rose water आपके skin के pH level को balance करेगी उसलिके साथ-साथ आपके excess oil secretion को control करेगी वो आपके acne को भी clear up करेगी और आपके pores को unclog करेगी vitamin E capsule आपके scars को fade करेगी और आपके scars को permanent होने से prevent करेगी उसे के साथ साथ अगर आपको wrinkle और hyperpigmentation की problem है उसके साथ भी vitamin E capsule बहुत अच्छे से fight करेगी अभी हम बनाएंगे dark circle slash wrinkle oil इसे बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए one tablespoon of almond oil और उसके साथ हमें चाहिए एक vitamin E का capsule इन दोनों चीजों को आपको अच्छे से mix करना है और हर रात को सोनी से पहले अपने dark circle के area पे या जहाँ भी आपको wrinkles होता है उस area पे इस mixture को अच्छे से 5-10 minutes तक massage करना है और फिर सो जाना है next day उठके जहाँ भी आपने ये mixture को लगाया था उस area को ठंडे पानी से अच्छे से धो लेना है almond oil और vitamin E capsule आपके under eye area को अच्छे से moisture प्रवाइट करेगी और उसी के साथ साथ आपके complexion को improve करेगी और आपके skin tone को lighten भी करेगी अभी हम बनाएंगे एक lip mask इसे बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए 1 tablespoon of honey और उसके साथ आपको चाहिए एक vitamin E का capsule इन दोनों चीजों को अच्छे से mix कर लीजिए और हर रात को सोली से पहले इस mixture को अपने lips पे एक mask के तरह apply कर लीजिए और सुबह उठकी ही इस mask को अच्छे से पानी से धो लीजिए honey और vitamin E capsule आपके lips को बहुत जादा moisture प्रवाइड करेगी और अगर आपके lips बहुत ही जादा cracked है तो ये mixture आपके lips को बहुत अच्छे से cure करेगी अगर इस lip pass को आप every single day use करें तो every morning आपके lips बहुत जादा soft, बहुत ही pink और बहुत सपल बन जाएगी last में हम बनाएंगे एक night cream इस night cream को बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए थोड़ा सा moisturizer आप जो भी moisturizer अपने skin के लिए यूज करते हैं आप उसी को यूज कर सकते हैं और उसके साथ आपको चाहिए एक vitamin E का capsule इन दोनों चीजों को अच्छे से mix कर लीजिए और इस क्रीम को हर रात को सोनी से पहले अच्छे से अपने फेस पे लगा के सो जाएए सुबह उठके ही आपका फेस बहुत जादा बहुत जादा हल्दी भी तिखेगा यही सिक्स्वेस थे जो मैं आप लोग के साथ शेयर करना चाहती थी और यह सारी रमेडीज बहुत ही जादा तो आप लोगो इन रमेडीज को जरू ट्राइ करना है और इन रमेडीज के अच्छे जल को पाने के लिए इन रमेडीज को आपको लोग तक रेगुलर्ली करना है So that's it for today's video, if you found this video helpful then do not forget to give this video a huge thumbs up, subscribe to my channel and also click on the bell button besides the subscribe button so that you get notified every time I post a new video, share this video with your friends and comment down below what other home remedies do you guys want me to make and I'm gonna see you all with my next video very soon, till then take care, bye!